हाइड्रोलिक का महाराजा सोनालिका सात सौ पिस्तालीस डी ए ट्रैक्टर। इस ट्रैक्टर को राजस्थान के किसान भाइयों के लिए खास तौर पर बनाया गया है और इसका हम रिव्यू करेंगे, साथ में जानकारी भी लेंगे। जी हाँ किसान भाइयों, कैसे हो आप सभी? उम्मीद करता हूँ बहुत ही बढ़िया होंगे। फिलहाल जैसा कि देख पा रहे हो, Sonalika international Maharaja tractor, hydraulic का जाना माना maharaja tractor सात सौ पिस्तालीस डी आई पचास हॉर्स पावर की श्रेणी के अंदर ही बेस्ट ट्रैक्टर कंपनी ने हाल ही में लॉन्च किया है, जो राजस्थान के किसान भाइयों के लिए काफ़ी खास तौर पर उन्हीं किसान भाइयों के लिए बनाया गया है। इस ट्रैक्टर को हम आगे से देखेंगे तो लुक वाइज के तौर पर बात करें तो सोनालिका की ब्रांडिंग दी गई है और बोनेट खोलने का की लॉक भी दिया गया है और यहाँ पर फ्रंट में आपको एयर क्लीनर देखने को मिल जाता है। सोनालिका की ब्रांडिंग दी गई, काफ़ी चमकदार और सिल्वर कलर के अंदर दी गई है। और फ्रंट पर देखें तो बम्पर, फ्रंट पर बम्पर दिया गया, कंपनी फिटेड डिजाइनिंग के तौर पर काफ़ी बेहतर लगता है और कंपनी फिटेड यानी कि डिजाइन के साथ भी बनाया गया है बम्पर को। और साइड में यहाँ पर दोनों साइड में हेडलैम्प दिए गए, एलईडी के साथ में हेडलैम्प भी आते हैं। दोनों साइड में सिल्वर कलर के चमकदार काफ़ी अच्छे लगते हैं। दोनों साइड में देखें तो काफ़ी बेस्ट और बेहतर क्वालिटी के हेडलैम्प भी दिए गए हैं। अब देखिएगा इंजन के बारे में बात करें तो थ्री सिलेंडर में बोस कंपनी का इंजन दिया गया है। थ्री सिलेंडर के अंदर तीन हज़ार पैंसठ सी सी दी गई है, उन्नीस सौ इंजन रेटेड आरपीएम आता है इस ट्रैक्टर के महाराजा के अंदर। और साथ में आपको बता दें ये ट्रैक्टर काफ़ी बेहतर क्वालिटी के साथ पेश किया है। कंपनी फिटेड यानी कि सिंगल यानी कि आगे वाला फ्रंट एक्सल दिया गया है, काफ़ी हैवी और मजबूत दिया गया है, जो नॉन एडजस्टेबल दिया गया है, एडजस्ट नहीं कर सकते। पावर स्टीयरिंग के साथ आता है ये ट्रैक्टर। और जैसे कि वाटर सेपरेटर डीजल फिल्टर से डीजल से कचरा निकालने वाला वाटर सेपरेटर आप देख सकते हो। और डी आई सात सौ पिस्तालीस थ्री आई के साथ में और सोनालिका इंटरनेशनल महाराजा ब्रांडिंग दी गई है, वो काफ़ी बेहतर क्वालिटी के साथ प्रदर्शन की गई है। हाइड्रोलिक का महाराजा यहाँ पर आप देख सकते हो। हाइड्रोलिक 2000 केजी की लिफ्ट कैपेसिटी दी गई है, जो 5G technology वाली लिफ्ट कैपेसिटी lift टेक्नोलॉजी दी गई है 5G के अंदर राजस्थान के खास उन्हीं किसान भाइयों के लिए बनाया गया है। पचास हॉर्स पावर की श्रेणी के साथ कैटेगरी में ये ट्रैक्टर आता है। हाई टॉर्क दो सौ पाँच टॉर्क विकसित, सर्वाधिक टॉर्क विकसित करता है। इस ट्रैक्टर के अंदर 1900 आरपीएम इंजन रेटेड आरपीएम दिए गए हैं। हाई पावर इंजन जैसा कि देख पा रहे हो आप। और दोनों साइड में सोनालिका इंटरनेशनल महाराजा सात सौ पिस्तालीस डी I three आई के अंदर आपको ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है। एयर क्लीनर दिया गया, फ्रंट पर काफ़ी शानदार दिया गया है और साइलेंसर देखे तो काफ़ी बड़ा सा भी दिया गया है। ये ट्रैक्टर काफ़ी मजबूत और काफ़ी बेस्ट ट्रैक्टर कंपनी ने बनाया। यहाँ पर आता है डीजल टैंक का आपको की लॉक के साथ देखने को मिलता है। और जैसा कि बात करें यहाँ पर यहाँ पर एलईडी एलईडी के अंदर आपको जैसा कि इंडिकेटर्स वगैरह देखने को मिल जाएंगे। अगर बात करते हैं प्लेटफॉर्म की, तो प्लेटफॉर्म एक जैसा कि देखें तो प्लेन बनाई गई है काफ़ी, यानी कि किसान भाई जैसा कि ड्राइवर वगैरह यानी कि चले इसके ऊपर बैठे वो आरामदायक यानी कि बैठ सकता है और ट्रैक्टर को काफ़ी घंटों तक चला सकता है। साइड शिफ्ट गियर सिस्टम आता है और जैसा कि देखें तो काफ़ी प्लेन दिया गया है इसकी प्लेटफॉर्म और काफ़ी जगह भी उसके ऊपर है, देख सकते हो। रेड रॉयल कलर के अंदर में आपको सीट देखने को मिलेगी, वह भी एडजस्टेबल, यानी कि सीट को आगे पीछे यहाँ से एडजस्ट कर सकते हो। और साइड शिफ्ट गियर सिस्टम के कारण किसान भाई इस ट्रैक्टर के ऊपर सीट के ऊपर आराम से बैठकर गाड़ी के ऊपर बैठे जैसा ही महसूस कर सकते हैं। और इस ट्रैक्टर के अंदर आपको पावर स्टीयरिंग का ऑप्शन देखने को मिलता है, जो आप एक हाथ से ही स्टीयरिंग को यानी कि दोनों साइड में गोल राउंड घुमा सकते हो और ट्रैक्टर को यूज़ कर सकते हो। इसका मीटर दिया गया है डिजिटल और जैसा कि सिंपल वाला, और जैसा कि देख पा रहे हो काफ़ी सारे मीटर्स हैं वो हर ट्रैक्टरों में देखने को मिल जाते हैं। स्विच सॉकेट, पार्किंग बटन जैसा कि यहाँ पर कुछ देख सकते हो लाइट्स के। और जैसा कि आपको बता दे तो काफ़ी सारे स्विच आपको देखने को मिलेंगे और लाइट्स को ऑन ऑफ वगैरह यूज यानी कि यहाँ से करने के लिए। और साइड में यहाँ पर भी दिए गए इंडिकेटर्स हॉर्न वगैरह। और जैसा कि देख पा रहे हो यहाँ पर आपको हैंड रेस्ट देखने को लीवर मिल जाएगा, जिस प्रकार से यहाँ पर आपको लीवर मिलता है स्टॉप का, जैसा कि आप स्टॉप कर सकते हो। क्लच की बात करें तो क्लच इसमें डुअल क्लच के साथ देखने को मिलता है और ब्रेक से ऑयल इमरेस्टेड ब्रेक दिए गए हैं और ऊंचे पावदान के साथ इस प्लेन प्लेटफॉर्म बनाई गई है। साथ में गियर सिस्टम की बात करें तो गियर आपको आठ फॉरवर्ड के लिए, टू रिवर्स के लिए गियर सिस्टम देखने को मिल जाते हैं हाई लो के साथ में। और जैसा कि डुअल क्लच के साथ मैंने जैसा कि बताया है ट्रैक्टर है पावर स्टीयरिंग के अंदर और काफ़ी अच्छे फीचर पेश करती है महाराजा sonalika tractor के अंदर। और यहाँ पर आपको पीटीओ का लीवर गियर सिस्टम देखने को मिलेगा, जिस प्रकार से आप पीटीओ को यानी कि पाँच सौ छियालीस चक्कर पर आरपीएम पर स्पीड के माध्यम से आप यानी कि यूज़ कर सकते हो। और इस साइड में राइट में देखें तो यहाँ पर दिए गए लीवर, लीवर यानी कि लिफ्ट को कंट्रोल करने के लिए डीसी और पीसी का लीवर।
और मिरर साइड में दिया गया बड़ा सा ऊँची साइज़ में, जैसा कि आप बैक साइड का रिव्यू देख सकते हो। टायर की बात करें तो टायर आपको तेरह से अट्ठाईस के और चौदह नौ अट्ठाईस के दोनों ऑप्शन के अंदर उपलब्ध हैं। फिलहाल जैसा कि तेरह से अट्ठाईस के इस ट्रैक्टर के अंदर देख रहे हो और चौदह नौ अट्ठाईस के भी कंपनी देती है। रिवर्स पीटीओ का आपको ऑप्शन मिलता है और जैसा कि यहाँ पर भी आपको स्टिकर्स देखने को मिलता है रिवर्स पीटीओ का। और साथ में बता दें दोनों साइड में आपको हैंडल बार पकड़ने के लिए, बैठने के लिए आराम से एक्स्ट्रा बंदे बैठ सकते हैं ऊपर। और बैक साइड से रिव्यू करें तो यहाँ पर आपको बॉटल कैप देखने को मिलेगा, साथ में रिफ्लेक्टर और यहाँ पर यानी कि दोनों शेपों को एडजस्ट करके राड लगाई गई है। और साथ में यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूटर दो प्रकार, दो डिस्ट्रीब्यूटर देखने को मिल जाएंगे, जिस प्रकार से आप यानी कि हेरो को यहाँ से एडजस्ट कर सकते हो। फाइनली एक देखने को मिलता है। और जैसा कि बात करें तो यहाँ पर थ्री लिंकेज के अंदर आपको देखने को मिलेगा पॉइंट के अंदर, जैसा कि आप ट्रॉपलिंग वगैरह यानी कि इम्प्लीमेंट्स यूज़ कर सकते हो, एडजस्ट कर सकते हो। और पीटीओ की बात जैसा कि पाँच सौ छियालीस पर यानी कि देखने को मिलता है, चौवालीस एच पी की पीटीओ दी गई है, फोर्टी फोर की पीटीओ दी गई है और हिज दिया गया एडजस्टेबल है। और जैसा कि यहाँ पर दोनों साइड में आपको हाइड्रोलिक एडजस्ट करने के लिए आपको यहाँ पर सॉकेट देखने को मिल जाते हैं, जिस प्रकार से आप एडजस्ट कर सकते हो अपने अनुसार। और बैक साइड की लाइट्स दी गई है बड़ी सी, रात को समय में, रात के समय में यूज़ करो ट्रैक्टर को यहाँ पर यानी कि इसको चला सकते हो। और काफ़ी उजाले की रोशनी वाली लाइट्स दी गई है और ऑन ऑफ भी यहाँ से आप कर सकते हो। तो ट्रैक्टर का रिव्यू आपने पूरा देख लिया, आपको काफ़ी पसंद आया होगा। पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर देना एंड हमारे चैनल पर नहीं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके जरूर जाना। और किसान भाई ये ट्रैक्टर आपको यानी कि हाइड्रोलिक का महाराजा कैसा लगा आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और जैसा कि आपकी पसंद के अनुसार कमेंट ज़रूर करेगा। तो अब तक के लिए धन्यवाद। जय जवान जय किसान।